दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि kisan panjikaran की जो पावती होती है, पंजीकरण होती है, उसका प्रिंट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे टाइप करना है DBT agriculture. DBT agriculture पे डाउन टाइप करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक क्लिक करना है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वाले साइट पे। जैसे इस साइट पे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पंजीकरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेफ्ट साइड में जो आपको ऑप्शन दिया हुआ है, उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो इस पर पावती प्रिंट करे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे पंजीकरण पावती पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना डाटा सेलेक्ट करेंगे। तो आप ये पावती किस चीज़ से डाउनलोड करना चाहते हैं, आधार संख्या से या पंजीकरण संख्या से? तो हम यहाँ पे aadhar card संख्या से डाउनलोड करना चाहते हैं तो आधार संख्या वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे और शो रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम फटाफट आधार नंबर डाल के शो रिकॉर्ड पे क्लिक करते हैं। जैसे शो रिकॉर्ड पे क्लिक किए तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यही है आपका kisan panjikaran की जो रसीद है वो आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ से आप चाहें तो प्रिंट भी कर सकते हैं,
नहीं तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
आशा करते हैं वीडियो आपको पूरा समझ में आया होगा। वीडियो समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Thanks for watching. फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में।